सभी भाई बहनों को मेरा नमस्कार और प्रणाम। अभी कुछ दिनों की बात है, मैं एक सार्वजनिक समारोह में गई थी किसी, वहाँ पर दो युवतियाँ आपस में बात कर रही थी। इसी बीच एक उनके मध्य में एक बुजुर्ग महिला आई और वो उन दोनों के सौंदर्य को लेकर कंपेयर करने लग गई। एक लड़की का जो कलर था वो थोड़ा फेयर था और एक का थोड़ा डार्क था कॉम्प्लेक्शन। तो उसने, उस महिला ने उस युवती को बोला कि ये तुमसे बहुत ज़्यादा फेयर है, इनका कलर बहुत ही गोरा है और पहले तो ये बहुत ही खूबसूरत लगती थी और अभी भी कितनी खूबसूरत है, बहुत ही फेयर है, तुम्हारा कॉम्प्लेक्शन इसकी तुलना में डार्क है। जो युवती डार्क डार्क कॉम्प्लेक्शन की थी वो बोली, आप इस बात को ऐसे भी कह सकती हैं आंटी कि मेरा कॉम्प्लेक्शन इसकी तुलना में बहुत डार्क है और मेरी तुलना में इसका जो कॉम्प्लेक्शन की जो डार्कनेस है वो बहुत ही कम है, मतलब तुलनात्मक रूप से ये मुझसे काफ़ी कम है, क्योंकि डार्क कॉम्प्लेक्शन होना कोई बुराई नहीं है। उस युवती ने जो जवाब दिया उस बात से मैं हैरान रह गई और बहुत प्रभावित हुई। और फिर मैंने जाके उन महिला को पूछा कि आप इस तरह से दोनों की तुलना क्यों कर रही हैं, क्योंकि जो रंग रूप है ये ऊपर वाले की देन है। कोई यदि बहुत काला है या बदसूरत है या कोई गोरा है और बहुत सुंदर है तो ये कोई क्राइटेरिया नहीं है किसी की, किसी के भी किसी का भी मूल्यांकन करने का। तो आप ऐसा, वो भी इस अवस्था में जीवन को आपने बहुत वर्षों तक समझा है, आपके बालों में सफ़ेदी आ गई है और उम्र की इस परिपक्व अवस्था में आपके विचार काफ़ी सुलझे हुए होने चाहिए थे, तो उस बजाय सुलझे हुए विचार होने के आप इस तरह की बात कर रही हैं। आपकी इस प्रतिक्रिया से ऐसा भी तो हो सकता है कि जिस लड़की ने आपको जवाब दिया कि उसका कॉम्प्लेक्शन डार्क है और उसको वो काफ़ी बेटर बता रही है, वो डिप्रेशन में भी आ सकती थी और काफ़ी समय तक वो ये सोच विचार करके अपने व्यक्तित्व को परेशान कर सकती थी, अपने आप को परेशान कर सकती थी। तो आपको एक मैच्योर पर्सन होने के नाते इस तरह की बात नहीं करनी चाहिए थी। उनको मेरी बात समझ में भी आई और उनको अपनी भूल का एहसास भी हुआ। खैर, ये एक अलग बात है, लेकिन आज मैं इसी पर आपसे बात करने जा रही हूँ। सबसे पहली चीज़, रूप रंग ऊपर वाले की देन होती है। सृष्टि का कोई भी पदार्थ बदसूरत नहीं है। कोई भी पदार्थ सुंदर या कम सुंदर है तो उसको जो हम निष्कर्ष निकालते हैं वो हमारी ही सोच होती है जिसके आधार पर हम निष्कर्ष निकालते हैं। क्योंकि ये कोई आवश्यक नहीं है कि काला व्यक्ति है तो वो बहुत बेकार है या बदसूरत है, गोरा व्यक्ति है तो वो बहुत सुंदर है और बहुत आकर्षक है। व्यक्ति को आकर्षक बनाते हैं उसके विचार। ठीक है, प्रारंभिक तौर पर एक व्यक्ति प्रभावित कर सकता है जो बहुत ही फेयर है, बहुत ही सुंदर है। हो सकता है वो लोगों को काफ़ी अट्रैक्ट कर सकता है कि इसकी जो सुंदरता है बहुत ज़्यादा है, और लेकिन अगर उसमें गुण नहीं है, किसी भी प्रकार की कोई क्वालिटी नहीं है, तो फिर वो उसका सौंदर्य किसी काम का नहीं है और वो प्रशंसा के दायरे में वो लड़की या जो भी जिसकी भी हम बात करते हैं वो व्यक्ति नहीं आ पाएगा। तो जिन लोगों के बीच भी अगर अपने कॉम्प्लेक्शन को लेकर हीन भावना है तो वो बिल्कुल उनको निकाल देनी चाहिए, क्योंकि काला व्यक्ति भी बहुत सुंदर होता है, हर हर व्यक्ति सुंदर होता है, सिर्फ दृष्टि होनी चाहिए। व्यक्ति बदसूरत बनता है अपने बुरे विचारों से, अपनी बुरी सोच के द्वारा। यदि आपका कॉम्प्लेक्शन डार्क है तो आप उसको फेयर करने का प्रयास करते हैं तो उसमें कोई बुराई नहीं है, हर कोई चाहता है थोड़ा सा निखरा हुआ रंग लगे, लेकिन फिर भी ये इसका कोई बोझ लेकर आप अपने जीवन को मत बिताइए। इतनी फेयरनेस क्रीम के ऐड आते हैं, इतनी कई लड़कियाँ बहुत बेवकूफ़ बनती हैं इस चक्कर में कि मैं इतनी फेयर हो जाऊँगी और इतना पैसा खर्च कर दूँ तो मेरा सौंदर्य निकल जाएगा। ऐसा बिल्कुल नहीं है। आप अपने गुणों को विकसित कीजिए, अपनी क्वालिटी विकसित कीजिए, अपनी एजुकेशन को उस हाई मुकाम पर पहुंचाइए जहाँ जाकर आपकी बहुत ज़्यादा कद्र हो और लोग आपकी इस प्रतिभा को समझ सकें। इसके अलावा आप सौंदर्य के लिए प्रयास करते हैं तो उसमें कोई बुराई नहीं है, लेकिन अपने आप को कभी भी कंपेयर मत कीजिए और अपने आप को कोसिए मत और उस परमात्मा को भी मत कोसिए कि उसने आपको काला बना दिया, थोड़ा गोरा बना देता। ऐसा नहीं सोचना कभी भी। अगर आपने ऐसा सोच, अगर आप ऐसा सोचते हैं तो प्लीज़ आप इसे बंद कर दीजिए, क्योंकि इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है आप काले हैं गोरे हैं। मैं, मेरी एक परिचित हैं, वो साइंस काफ़ी पुरानी एक सहपाठी थी, एक एजुकेशन वगैरह स्कूल में साथ में ली थी। काफ़ी टाइम बाद उनकी शादी हो गई, अभी वो अमेरिका में है ऐसा पता चला मुझे। और उन्होंने जिस लड़के से शादी की थी वो बिल्कुल ही काला था, बिल्कुल ही कायल, काला, जिसको बोलते हैं काला कोयला, इतना काला। लेकिन फिर भी उन्होंने बहुत ही मन से उस पर्सन से शादी की, क्योंकि उसका स्वभाव बहुत अच्छा था, वो बहुत ही क्वालिफाइड है और उस क्वालिफिकेशन के चलते उनकी जो जॉब है वो अमेरिका में लगी थी। और वो लड़की भी एजुकेशन वाइज बहुत अच्छी थी, बहुत सुंदर तो वो भी नहीं थी, लेकिन क्योंकि मैं यहाँ अपने निजी विचार नहीं रख रही हूँ, यहाँ मैं एक जनरल बात बोल रही हूँ। मेरे निजी विचार तो ये है कि कोई भी बदसूरत नहीं है, सब सुंदर ही सुंदर हैं, लेकिन क्योंकि बात को समझाने के लिए और स्पष्ट करने के लिए मैं इस उदाहरण का सहारा ले रही हूँ, इसलिए मैं आपको ये बता रही हूँ कि वो एक सामान्य व्यक्ति को हो सकता है बहुत आकर्षक ना लगे, लेकिन वो एजुकेशन वाइज वो लड़की बहुत क्वालिफाइड थी, विचारों से बहुत अच्छी थी, बहुत अच्छे मैनर्स वाली थी, बड़ों का रिगार्ड करने वाली थी और सबसे बड़ी चीज़ है अपने काम से काम रखने वाली थी। उसके इन्हीं विचारों ने उसको जीवन में प्रगति दी और आगे पहुंचाया। और प्रगति का कोई मानदंड ये नहीं है, मैं यहाँ ये नहीं कहना चाह रही कि वो अमेरिका चली गई तो महान हो गई या इंडिया में होती तो महान ना होती, ऐसा नहीं है। भारत में रहने वाला भी हर मनुष्य महान है, लेकिन मैं आपको ये बताना चाह रही हूँ कि कई हमारे देश का कोई व्यक्ति जब बाहर जाकर कोई नौकरी पाता है तो वो बहुत सामान्य बात नहीं होती है, उसकी उसमें बहुत विलक्षण प्रतिभा होती है और उस प्रतिभा के चलते उसको वहाँ पर रोजगार के अवसर प्रदान किए जाते हैं, जिसके तहत हमारे भारत के लोग बाहर जाकर नौकरी और व्यवसाय इत्यादि करते हैं। तो वो उनकी प्रतिभा के कारण ही ये संभव हो पाता है। यहाँ मैं आपको यह बताने का प्रयास कर रही हूँ। इसके अलावा भी ऐसे बहुत से जानकार हैं, बहुत से ऐसे लोग हैं जिनका जीवन साथी कोई एक बहुत ही गोरा है, दूसरा बहुत ही काला है, लेकिन उनकी ट्यूनिंग बहुत अच्छी होती है। इसके अलावा कई ऐसे जगह भी देखा है जो बहुत फेयर होते हैं, लेकिन उनका स्वभाव बिल्कुल अच्छा नहीं होता है, लोग उनसे पाँच मिनट भी बात करना पसंद नहीं करते। और कई लोग ऐसे होते हैं जो बहुत ही डार्क कॉम्प्लेक्शन होते हैं, के होते हैं, लेकिन लोग इंतज़ार करते हैं कि वो व्यक्ति आए और उनसे बातचीत करे और उसको हर जगह सम्मान मिलता है। तो इसलिए अगर आपका जो क्राइटेरिया है सुंदरता का कि ये काला है या गोरा है, तो उसको बिल्कुल आप मन से निकाल दीजिए। काला और गोरा होना परमात्मा की देन है और ये कोई आपके व्यक्तित्व का नकारात्मक पक्ष नहीं है। व्यक्तित्व निखरता है आपकी अच्छी आदतों से, अच्छे चरित्र निर्माण से, अच्छी सोच से और दूसरों के प्रति आपकी भावना कितनी अच्छी है इस विचार से। तो अगर आप, आपका अब तक ये रवैया था कि आप अपने आप को कोसते थे, भगवान को कोसते थे, तो बिल्कुल बंद कर दीजिए, अपनी काबिलियत को बढ़ाइए, फिर देखिए आप हर जगह आपकी जय जयकार होगी। आज का वीडियो मैं ये समाप्त करती हूँ। अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ आप इसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को आपको सब्सक्राइब करना है, यह बिल्कुल ही फ्री है, इसका कोई भी चार्ज आपको नहीं देना है। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।